दोस्तों कैसे हो आप सब? आपका भाई हाजिर हो चुका है और एक न्यू रिक्वायरमेंट का अपडेट्स के साथ। आज का जो हमें जो रिक्वायरमेंट का अपडेट्स निकल कर है utility and power tech limited से निकल कर है, जो ntpc और रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर का एक जॉइंट वेंचर है। अभी जो इसका जो रिसेंट जो रिक्वायरमेंट निकला हुआ है, असिस्टेंट लोको ड्राइवर का जो यहाँ पे रिक्वायरमेंट निकला हुआ है, इसका क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है, इसका क्या अप्लाई करने का प्रोसेस रखा गया है, सारा हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करने वाले हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इस तरह का latest technical job notification, technical latest study material और interview tips आपका भाई आपके लिए चैनल में अपडेट्स करता रहता है। अगर आप हमारा telegram चैनल ज्वाइन नहीं किए हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देता हूँ, telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे भी मैं टेक्निकल स्टडी मटेरियल के साथ साथ job updates भी अपडेट करता रहता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सक रहे हैं, इसका मैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन में अभी हूँ, utility and powertech limited. अभी जो इसका जो रिक्वायरमेंट निकला हुआ है, यहाँ पे असिस्टेंट लोको ड्राइवर का रिक्वायरमेंट निकला हुआ है और ये जो रिक्वायरमेंट रहेगा आपका कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस में आपका रिक्वायरमेंट रहेगा। यहाँ पे आपको सारा डिटेल्स देखने को मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ पे नेम ऑफ पोस्ट में असिस्टेंट लोको ड्राइवर ट्रेनिंग का यहाँ पे पोस्ट दिया जाएगा। एज क्राइटेरिया का बात करें तो 18 से लेकर 35 साल तक यहाँ पे एज रखा गया है। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे टेंथ प्लस आपके पास आईटीआई रहना चाहिए, फिटर, इलेक्ट्रीशियन और डीजल मैकेनिक से जो कैंडिडेट किए रहेंगे वही इस पोस्ट का अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे ऑल इंडिया कैंडिडेट इस पोस्ट को अप्लाई नहीं कर सकते, ओनली आसाम वाले स्टेट के कुछ ही डिस्ट्रिक्ट के कैंडिडेट को ही इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल रखा गया है। अगर आप इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में फिट होते हैं तभी आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे इसका लिंक दिया गया है, इसका ऑफिशियल लिंक में जाके आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन डेट का बात करेंगे तो यहाँ पे इसका 30 तारीख से ऑनलाइन चालू हो गया है और 19 को इसका लास्ट डेट रखा गया है। यहाँ पे अगर सिलेक्शन प्रोसीजर का बात करें तो यहाँ पे जो आपका टेंथ में जो मार्क रहेगा उसी बेसिस में एक मेरिट रेडी किया जाएगा और 2000 कैंडिडेट का यहाँ पे एक मेरिट रेडी किया जाएगा और 2000 कैंडिडेट को ही यहाँ पे रिटर्न के लिए बुलाया जाएगा। जो कैंडिडेट यहाँ पे रिटर्न क्वालिफाई करेंगे उनको वहाँ पे नेक्स्ट जो पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और फाइनल वहाँ पे उनका मेरिट लिस्ट रेडी होगा और यहाँ पे उनका सिलेक्शन होगा। यहाँ पे अगर ट्रेनिंग पीरियड का बात करें तो यहाँ पे 3 महीने के लिए, 3 मंथ के लिए आपको जो इंडियन रेलवे के अंतर्गत रखा जाएगा, जो आपको यहाँ पे ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जाएगा जो ASSISTANT LOCO PILOT के लिए। और ट्रेनिंग के दौरान जो आपका 3 महीने का जो ट्रेनिंग रहेगा वहाँ पे आपको जो स्टाइपेंड प्रोवाइड किया जाएगा 7000 का। और आपको यहाँ पे ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे जो UPL का जो यहाँ पे जो रहता है उनका पे स्ट्रक्चर, उसी के अंतर्गत आपको यहाँ पे सैलरी प्रोवाइड किया जाएगा। अगर यहाँ पे सैलरी का बात करें तो यहाँ पे अगर आपको जैसे कि ट्रेनिंग कंप्लीट होता है तो आपको यहाँ पे 18,000 प्लस आपको यहाँ पे सैलरी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे इसका ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं हमारे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आप इस पोस्ट का अप्लाई करने के लिए एलिजिबल होते हैं तो आप ज़रूर इस पोस्ट को अप्लाई करिए। आशा करता हूँ मेरा इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको फिर भी कोई भी डाउट्स है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। Thank you.